कैसे हो भाई प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है, आप सभी का welcome है आज के सेशन में। प्यारे साथियों, हमने लास्ट दो दिन में अगर हम बात करेंगे, इससे पहले हमने हड़प्पा सभ्यता को कल की क्लास में आपको पढ़ाया था, जो चैप्टर नंबर चार था NCERT का, चैप्टर नंबर तीन आरंभिक नगर के नाम से दे रखा है। उससे पहले हमने आपको बताया था कि कैसे जो आरंभिक मनुष्य है वो एक कृषक हुआ, पशुपालक हुआ, ये दो चैप्टर हमने आपको पढ़ाए थे। आज की क्लास में हम सबसे पहले एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, कृषक और पशुपालक वाले चैप्टर के एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। फिर हमने जो कल आपको पढ़ाया था हड़प्पा सभ्यता और उसकी सारी विशेषताएं, वहाँ के नगरों की विशेषताएं, वहाँ के शिल्प की विशेषताएं, वहाँ के सड़कों की विशेषताएं, भवनों की विशेषताएं, उन पर आधारित क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं फटाफट से। नमस्कार, मेरा नाम है अनुपम भारद्वाज और जिस यूट्यूब चैनल को आप देख रहे हैं ये मेरा पर्सनल यूट्यूब चैनल है SST by Anupam sir. आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और अगर हम बात करें तो हम डिस्कस क्या कर रहे हैं, हम लोग कक्षा छह की NCERT डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें भोजन संग्रह से उत्पादन तक जो चैप्टर हमने आपको कराया था उस पर आधारित कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको हम लोग आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। जैसे पहला प्रश्न आपके सामने कह रहा है कि निम्नलिखित में सबसे पहले किस जंगली जानवरों को पालतू बनाया गया। Which of the following wild animal was first made, first मतलब इसका बनाया गया, उसको अपना पेट बनाया गया, पालतू बनाया गया, यह सवाल है। जवाब दीजिए इसका, सोचिए जरा। मैंने आपको बताया था कि जो सबसे पहले जो पालतू जानवर जो बनाया गया है, गाय, बकरी, कुत्ता और बैल में अगर हम बात करेंगे तो कुत्ते को मनुष्य ने क्या बनाया, सबसे पहले पालतू बनाया गया। जो कुत्ता आज का उसका जो पूर्वज कुत्ता था आजकल के कुत्तों का, उसको मनुष्य के द्वारा सबसे पहले पालतू बनाया गया। उसके बाद अगर आपसे पूछा जाए कि कुत्ते के बाद किसको पालतू बनाया गया, तो भेड़ बकरी को उसके बाद क्या बनाया गया भैया, पालतू बनाया गया। इस बात को आप नोट कर लें, इस बात को आप याद रख लें। बात क्लियर है? चलिए सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरे क्वेश्चन के बारे में बात करें कि निम्नलिखित में से किन स्थानों पर पुरातत्वविदों को शुरुआती कृषकों और पशुपालकों के होने के साक्ष्य मिले हैं। निम्नलिखित में से किन स्थानों पर पुरातत्वविदों को शुरुआती कृषकों और पशुपालकों के होने के साक्ष्य हमको प्राप्त हुए हैं। तो देखो, पय्यमपल्ली हमने बताया था, हल्लूर, महागड़ा, गुफकराल और बुर्जहोम शुरुआती कृषकों और पशुपालकों के। तो हमने आपको बताया था कि बहुत सी जगह मैंने आपको लास्ट वाले चैप्टर में आपको याद आ रहा होगा एक मानचित्र था और उस मानचित्र में मैंने आपको बहुत सारे स्थान मार्क करके बताए थे और उन स्थानों में मैंने आपको बताया था कि ये सभी के सभी वो स्थान हैं जहां से हमको कृषकों और पशुपालकों के साक्ष्य हमको प्राप्त हुए हैं। तो एक दो तीन चार पांच ये सभी वे स्थान हैं जहां से हमको कृषक और पशुपालकों के साक्ष्य हमको प्राप्त हुए हैं। इस बात को आप यहाँ पर याद रख लीजिएगा, इस बात को आप यहाँ पर समझ लीजिएगा। ठीक है भैया, क्लियर है? बताओ, आगे चलेंगे।
अगले तीसरे सवाल के बारे में बात करिए। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित कीजिए एवं नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करेंगे। Match list first with list second and select the correct answer using the code given below. सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है। अब सूची फर्स्ट सूची सेकंड दे रखी है मेहरगढ़, कोल्डीवा, चिरांद और गुफकराल। यहाँ पे स्थान दे रखे हैं उत्तर प्रदेश, कश्मीर, पाकिस्तान और जरा बिहार। मैं इसका उत्तर तो बता ही दूंगा, पहले जरा आप अपना दिमाग लगा करके जरा बताइए भैया कि क्या इसका उत्तर हो सकता है, क्या इसका उत्तर समझ में आ सकता है, बताओ। ठीक है, बताइए जरा। तो आपको पता है कि इसका क्षेत्र क्या हो जाएगा, बी इसका क्षेत्र हो जाएगा तीन एक चार दो। क्यों? मेहरगढ़ जो कहाँ से, पाकिस्तान से, तो ए का क्या हो जाएगा भैया, तीन हो जाएगा भैया। कोल्डेवा कहाँ पर, उत्तर प्रदेश में, तो बी का क्या हो जाएगा वन। चिरांद कहाँ पर है, बिहार में, सी का क्या हो जाएगा चार। गुफकराल कहाँ हो जाएगा, कश्मीर में, डी का क्या हो जाएगा दो। तो तीन एक चार दो इसका सही उत्तर हो जाएगा। इस बात को याद रख लीजिएगा। आपको याद आ रहा होगा ना, मैंने जब आपको कंप्लीट थ्योरी जब मैंने आपको पढ़ाई थी तब मैंने आपको समझाया था, ठीक है, याद तो आ रहा ना आपको कंप्लीट। चलो आगे बात करेंगे, अगले समझ में बात करेंगे, प्रश्न संख्या चार के बारे में बात करेंगे। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करिए, कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। महागड़ा, बुर्जहोम, हल्लूर, पय्यमपल्ली। उपयुक्त पुरास्थलों में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? महागड़ा, बुर्जहोम, हल्लूर, पय्यमपल्ली। देखो पय्यमपल्ली मैंने आपको बताया था तेलंगाना में, ये बात इसमें से सही सुमेलित नहीं है, यही बात गलत हो जाएगी। कह रहा है कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, तीन और चार, और हल्लूर आंध्र प्रदेश, ये भी सही सुमेलित नहीं है, तीन और चार इसका सही उत्तर हो जाएगा, ये इसमें से सही सुमेलित नहीं है, दोनों के गलत में जो कॉलम है। ठीक है, समझ में आया भैया, क्लियर? यहाँ पर बताओ, इसमें कोई इशू तो नहीं है। ठीक है, आगे चले। चलो पांचवें सवाल के बारे में बताइए। पुरातत्वविदों को कुछ पुरा स्थल पर झोपड़ियों और घरों के निशान मिले हैं बुर्जहोम पुरा स्थल से और आ, प्राप्त ऐसे साक्ष्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। पुरातत्वविदों को पुरातत्वविदों को कुछ पुरा स्थलों पर झोपड़ियों और घरों के निशान मिले। बुर्जहोम पुरा स्थल से प्राप्त ऐसे साक्ष्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। देख लेते हैं। कह रहा है बुर्ज होम कहां से मिला? हमने कहा कश्मीर से मिला है बुर्ज होम। कह रहा है यहाँ के लोग गड्ढे के नीचे घर बनाते थे, इन घरों को गर्तावास कहा जाता था। बिल्कुल सही बात है। यहां से झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों स्थानों पर आग जलाने की जगह मिली, ये बात भी बिल्कुल सही है। लोग अलग अलग मौसम के अनुसार खाना बनाते होंगे। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो एक और दो दोनों कथन इसके क्या हो जाएंगे, बिल्कुल सही हो जाएगा। सी इसका उत्तर बिल्कुल सही है। देखो इतना बड़ा सवाल है और ये सवाल की लैंग्वेज बिल्कुल ऐसी है कि चाहे टीजीटी चाहे पीजीटी एग्जाम में NCERT बेस्ड अमूमन यूपीएससी लेवल के exam में भी, यूपीएससी पीटी में अगर हम बात करेंगे तो वहां भी ऐसे ही सवाल पेपर में पूछे जाते हैं पीटी के exam में भी कि भैया क्या क्या पूरी कहानी हो सकती है। तो इनमें क्या, इनमें कंसेप्ट का खेल है बाबूजी, इनमें क्या कंसेप्ट का खेल है। और कंसेप्ट कहां से मिलेगा आपको? कंसेप्ट आपको मिलेगा NCERT किताब पढ़ने से। अधिकांश बच्चे NCERT नहीं पढ़ते, यकीन मानिए अधिकांश लोग NCERT पढ़ते ही नहीं, उन्हें पता ही नहीं कि भाई NCERT में कितनी बढ़िया बढ़िया चीजें लिखी हैं। लेकिन अब क्या ही बात करें, है ना। चलो छठवें सवाल के बारे में बताइए, नवपाषाण युग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? From which of the following palaeolithic sites evidence of S has been found? नवपाषाण युग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इस काल में पुरापाषाणिक औजारों का प्रयोग और निर्माण पूर्णतः बंद हो गया। देखो ये मैं पढ़ाते वक्त आपको बताया था कि पूर्णतः बंद नहीं हुआ था, चालू था पुराना भी। इस काल के औजारों की धार को अधिक पैना करने के लिए उन पर पॉलिश चढ़ाई जाती थी, ये पढ़ाया था, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? अरे बोलो यस और नो में कमेंट करो। इस युग में वनस्पतियों अन्य चीजों को पीसने के लिए ओखली व मूसल का प्रयोग होता था, सही बात है। इस युग में मिट्टी के बर्तनों पर अलंकरण आरंभ हो गया था, ये भी सही बात है, लेकिन सही नहीं है तो कौन सा सही नहीं है? ए सही नहीं है कि इस काल में पुरापाषाण औजारों का निर्माण पूर्णतः बंद हो गया था, ये बात गलत है, बंद नहीं हुआ था, उनको भी चालू थे। कोई दिक्कत तो नहीं है, सबकी परफेक्ट समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा भाई? ठीक है, चलो आगे चलेंगे। सातवां सवाल क्या कह रहा है? कथन ए कह रहा है नवपाषाण काल के लोग कपड़े बुनने लगे थे। कारण कह रहा है नवपाषाण काल में कपास उपजाया जाने लगा था। नवपाषाण काल के लोग कपड़े बुनने लगे थे, नवपाषाण काल में कपास उपजाया जाने लगा था। ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण है। ए तथा आर दोनों सही है परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। ए सही है परंतु आर गलत है, ए गलत है परंतु आर सही है। बताओ, तो हमने आपको बताई था ये इसका उत्तर क्या हो जाएगा? ए इसका उत्तर सही हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का क्या हो जाएगा भैया? सही स्पष्टीकरण हो जाएगा, याद रख लीजिएगा। आर क्या हो जाएगा भैया? इसका सही स्पष्टीकरण हो जाएगा, इस बात को याद रख लीजिएगा, इस बात को समझ लीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करेंगे। प्रश्न संख्या आठ के बारे में बताइए, मेहरगढ़ निम्नलिखित में से किस दर्रे के निकट स्थित है? बोलो, मेहरगढ़ निम्नलिखित में से किस दर्रे के निकट स्थित है? बोलन दर्रा, गोमल दर्रा, खैबर दर्रा या काराकोरम दर्रा। मेहरगढ़ निम्नलिखित में से किस दर्रे के निकट स्थित है? बोलन दर्रा, गोमल दर्रा, खैबर दर्रा, काराकोरम दर्रा। Mehrgarh is situated near which of the following sites, है ना। तो मेहरगढ़ के बारे में हमने आपको बताया था, ईरान की तरफ जो मार्ग जाता है वहां पर मेहरगढ़ स्थित है। और वहां पर कौन सा दर्रा स्थित है? वहां पे बोलन दर्रा स्थित है। कौन सा दर्रा स्थित है प्यारे साथियों वहां पर? तो वहां पर बोलन दर्रा स्थित है। तो मेहरगढ़ निम्नलिखित में से किस दर्रे के निकट स्थित है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? बोलन दर्रा इसका सही उत्तर हो जाएगा, याद रख लीजिएगा। क्या हो जाएगा भैया? बोलन दर्रा इसका सही उत्तर हो जाएगा, इस चीज को याद रख लीजिएगा। ठीक है, चलो आगे बात करेंगे।
अगला नौवां सवाल थोड़ा सा बड़ा है, आप इस नौवें सवाल को जरा पढ़ लें, तब तक मैं थोड़ा सा जल पान कर लूं, मैं थोड़ा सा पानी पी लूं, है ना। आप लोग तब तक इस सवाल को पढ़िए, क्या इसका उत्तर सही हो जाएगा। ठीक है, कह रहा है मेहरगढ़ से प्राप्त कब्रों में मृतकों के साथ कुछ सामान भी रखा जाता था। बिल्कुल रखा जाता था, बकरी रखी जाती थी। वो लोग इहलोक और परलोक में विश्वास करते थे, वो मानते थे कि मृत्यु के बाद भी जीवन है, है ना। मेहरगढ़ के लोगों का मानना था कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है। सही बात है, ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण भी है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा भैया? ए इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, याद रख लीजिएगा। ए क्या हो जाएगा भैया? इसका बिल्कुल सही स्पष्टीकरण हो जाएगा। क्लियर भैया? बोलो यहां तक क्रिस्टल क्लियर एकदम नौवां प्रश्न। चलिए अब दसवें प्रश्न की तरफ चलेंगे। दसवां प्रश्न कह रहा है भैया, मेहरगढ़ से प्राप्त एक कब्र में निम्नलिखित में से किस पालतू जानवर को मृतक के साथ दफनाया गया था? मेहरगढ़ से प्राप्त एक कब्र में निम्नलिखित में से किस पालतू जानवर को मृतक के साथ दफनाया गया था? बताओ। बकरी को दफनाया गया था, कुत्ते को दफनाया गया था, भेड़ को दफनाया गया था या फिर मुर्गी को दफनाया गया था? बताओ किसको दफनाया गया था? तो आपको पता है भैया, मेहरगढ़ से प्राप्त एक कब्र में निम्नलिखित में से किस पालतू जानवर को दफनाया गया था? तो आप जानते हैं भैया कि हमने बकरी को दर्शा दफनाया गया था और बकरी को भी कहां पर दफनाया गया? मेहरगढ़ में। ठीक है, समझ में तो आ रहा है ना सभी के? बोलो, यहां तक एक एक बात आप सबकी समझ में आ रही होगी। ठीक है, ठीक है कि हाँ सर, यहाँ पर एक एक बात हमारी समझ में आ रही है, परफेक्ट। ठीक है, कोई इशू तो नहीं यहां तक। चलो बहुत बढ़िया, अगले सवाल की तरफ चलेंगे। ग्यारहवां सवाल कह रहा है, निम्नलिखित पुरास्थलों में से कौन सा एक ब्रह्मपुत्र की घाटी की एक पहाड़ी पर स्थित है? Which one of the following ancient site is situated on a hill in the valley of Brahmaputra? Valley of Brahmaputra कहां पर स्थित है, इसके बारे में आपको जवाब देना है। बताइए इसके बारे में, जरा जवाब दीजिए इसके बारे में, क्या इसका सही उत्तर हो जाएगा? मेहरगढ़, हल्लूर, गुफकराल, दाउजली हेडिंग, कौन सा इसका उत्तर सही हो जाएगा? तो याद रख लीजिएगा, हमने बताया था ब्रह्मपुत्र की घाटी उधर चलेगी असम साइड में, तो दाउजली हेडिंग इसका सही उत्तर हो जाएगा। NCERT में आपने पढ़ा था, नहीं पढ़ा है तो इसको एक बार याद भी रख सकते हो। ठीक है, कोई इशू तो नहीं है भैया। भाई आप में से जो भी न्यू स्टूडेंट हैं उनसे मेरा निवेदन होगा, प्लीज इस चैनल को क्या कर लेना भैया, सब्सक्राइब कर लेना। ये मेरा नया चैनल है, इस पर मैं कंप्लीट एसएसटी आपको बिल्कुल फ्री में पढ़ा रहा हूँ भैया, तो आप इसका भरपूर आनंद लें भैया, है ना। आप मुझे बखूबी जानते हैं, मेरा नाम अनुपम भारद्वाज है। शानदार तरीके से आप इस चैनल पे पढ़िए भैया मस्ती के साथ में। और मंडे से, यानी जो नेक्स्ट अपकमिंग मंडे आ रहा है, उस नेक्स्ट अपकमिंग मंडे को अगर हम बात करेंगे तो हम इस पर क्या स्टार्ट कर रहे हैं भैया, तो अब हम इस पर पॉलिटी की क्लास भी स्टार्ट करेंगे। क्या? पॉलिटी की क्लास भी स्टार्ट करेंगे और पॉलिटी की क्लास भी बिल्कुल डिटेल में इसी तरीके से उसको पढ़ाएंगे ना, पूरा डिटेल में इसी तरीके से पॉलिटी की NCERT स्टार्ट करेंगे। उसकी टाइमिंग भी होगी शाम को छह बजे। क्या होगी इसकी टाइमिंग? उसकी टाइमिंग होगी शाम को छह बजे। शाम को छह बजे उसकी टाइमिंग होगी। शाम को छह बजे पॉलिटी पढ़ेंगे भैया, और शाम को चार बजे क्या भैया, शाम को चार बजे क्या होगा भैया, तो शाम को चार बजे हम क्या पढ़ेंगे, शाम को चार बजे तो हिस्ट्री हम आपकी पढ़ी रहे हैं, शाम को चार बजे हिस्ट्री। और फिर भैया शाम को छह बजे अगर हम बात करेंगे तो शाम को छह बजे उसमें पॉलिटी पढ़ेंगे यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में। क्लियर है? बस थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों को भी भेजिए कि भैया बिल्कुल फ्री में पढ़ो, एसएसटी anupam sir पढ़ा रहे हैं। और कमेंट बॉक्स में भी लिख देना SST by Anupam sir. ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। अगले सवाल के बारे में बात करेंगे, जरा बारहवें सवाल के बारे में पढ़िए, बारहवें सवाल के बारे में पढ़िए। ये ओल्ड NCERT से पूछा गया क्वेश्चन है, नई NCERT में इस पूरे सेक्शन को हटा दिया है, जो कोविड के बाद की NCERT उसमें इसको हटा दिया है। कह रहा है चताल ह्यूक पुरा स्थल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करिए। With reference to Çatalhöyük archaeological site consider the following statement. Çatalhöyük पुरा स्थल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करिए। नवपाषाण युग के सबसे प्रसिद्ध पुरा स्थलों में से एक है चताल ह्यूक, जो कहां पर भैया, तुर्की में। नवपाषाण युग के सबसे प्रसिद्ध पुरा स्थलों में से चताल ह्यूक तुर्की में है। यहाँ दूर दराज स्थानों से कई चीजें उपयोग में लाई जाती थी, जैसे सीरिया से लाया गया चकमक पत्थर, लाल सागर की कौड़ियां तथा भूमध्य सागर की सीपियां। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? पुरा स्थल फैक्ट्री हाउस हमने आपको बताया था, उद्योग स्थल जिनको कहते हैं, पुरा स्थल जहाँ पे लोग कुछ अपना बनाते थे चीजों को, ऐसे भारत में भी बहुत सारी चीजें पाई गई हैं। ऐसे ही एक चताल युग तुर्की में भी पुरा स्थल खोजा गया है, तो दोनों ही कथन बिल्कुल सही है। वहां से जो व्यापारिक जो चीजें हमको प्राप्त हुई हैं, यानी जो आ, सीरिया देश से लाए गए चकमक पत्थर के साक्ष्य हमको चताल युग से प्राप्त हुए हैं, लाल सागर की कौड़ियां हमको वहां प्राप्त हुई हैं, भूमध्य सागर की सीपियां हमको वहां से प्राप्त हुई हैं, मतलब वो एक प्रमुख व्यापारिक केंद्र हुआ होता होगा, ऐसा हम लोग अंदाजा मान के चल रहे हैं। बढ़िया प्रश्न है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, इसको पूरा समझ भी सकते हो, अच्छा क्वेश्चन है। चलिए प्रश्न संख्या तेरह के बारे में जवाब दीजिए। निम्नलिखित पुरास्थलों में चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष कहां से मिले हैं? From where have the remains of square and rectangular house been found in the following ancient site. निम्नलिखित पुरास्थलों में चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष कहां से मिले हैं? ये हमको मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं, कोल्डेवा से प्राप्त हुए, चिरान से प्राप्त हुए या महागढ़ा से प्राप्त हुए। कहां से प्राप्त हुए? निम्नलिखित पुरास्थलों में चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष कहां से मिले? तो हमने आपको बताया था चौकोर या आयताकार घरों के अवशेष हमको कहां से प्राप्त हुए, तो हमको मेहरगढ़ से प्राप्त हुए। चौकोर और आयताकार घरों के अवशेष कहां से प्राप्त हुए? तो हमको मेहरगढ़ से प्राप्त हुए। इस बात को याद रख लीजिएगा। भैया जिस यूट्यूब चैनल पर अभी आप पढ़ रहे हैं उसका नाम है SST by Anupam sir. मैंने ही अपने नाम पे इस चैनल का नाम किया है, मेरा नाम अनुपम भारद्वाज है।
आपको बढ़िया पढ़ा रहा हूँ शानदार तरीके से। तो भैया सेशन को लाइक कर दो जिन्होंने नहीं किया है तो। ऑफलाइन कमेंट मस्ट इंपॉर्टेंट है, कमेंट करके आप हमें बताएं कि सेशन आपको कैसा लगा। आपका कोई डाउट है, आप अपना कोई भी डाउट हमसे पूछ सकते हैं, आप इस कोई क्वेश्चन हमसे पूछ सकते हैं अपना, और अच्छा लग रहा है तो वो भी कमेंट करें। चैनल को इसको सब्सक्राइब जरूर करें, इस चैनल को आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा नीड है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ के साथ इसको अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। तो यह एक आज छोटा सा सेशन था, है ना। तो यह क्वेश्चन है जो क्वेश्चन जो है पूरी तरीके से समाप्त हो चुके हैं। यह एक छोटा सा ही सेशन था कक्षा छः की NCERT पर, और ये क्योंकि ये रिकॉर्डेड क्लास है, मैंने इसको पहले रिकॉर्ड किया हुआ था आपके लिए, है ना। लाज आप देख रहे हैं इसको रिकॉर्डेड, तो लेकिन बढ़िया है कि आपकी तैयारी मजबूत होती रहे। मैं थोड़ा सा से बाहर आया हूँ, इसलिए मैं इसको आज, मतलब मैं आज बाहर जा रहा हूँ आज की तारीख में, इसको मैंने आपको रिकॉर्ड किया ताकि आप इस क्लास को देखें, लेकिन भरपूर तरीके से पढ़ें, कोर्स आगे होना चाहिए। मैं भी दो दिन बाद वापस आ जाऊंगा, लाइव क्लास आपकी चलेगी, और हम लोग बहुत जल्दी दो क्लासें करने वाले, हिस्ट्री और पॉलिटी की पैरेलल। फिर हिस्ट्री पॉलिटी में से जो भी सब्जेक्ट खत्म हो जाएगा, फिर ज्योग्राफी और फिर pedagogy complete. History, geography, polity, pedagogy, SST साठ में से पचास प्लस नंबर इसी यूट्यूब चैनल पर आपको कराया जाएगा। Thank you very much. जय हिंद। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। शुक्रिया।